हाई फ्रेंज वेगों मानव वेलकम डू मुवी शूवी दोस्तो जी फाइव सबसे बड़ा प्लाटफॉर्म है जहां पर मुवीज और वेब सेरीज हिंदी में बनती है एक समय ऐसे था अभी कुछ टाइम पहले ही था जब जी फाइव पे बैक टू बाइद मुवीज भी आत करने वाले हैं कि इस महीने यानि जुलाई के महीने में इनके पास क्या-क्या बड़ा कॉंटेंट है तो पहले गमर पर दोस्तों इनके पास एक मुवी है जो की बहुत ही जबर्दस्त मुवी है इसका नाम है स्टेट ऑफ सीच टेंपल अटैक आपको यह तो पता ही होगा स् मुंबई अटैक्स के बारे में था और कमाल का हिट हुआ था और लोहों के दिल में घर कर गया था अब दोस्तों स्टेट ऑफ सीच टेंपल अटैक आ रहा है अक्षर धाम में जो 2002 में अटैक हुए थे और दो टेरिरिस जो है टेंपल के अंदर चले गए थे और हमारे जो ज अस्तुत करेंगे अक्षे खन्ना जी हां अक्षे खन्ना काफी बहतरी इन आक्टर हैं काफी टाइम के बाद वापस आ रहे हैं और OTT इन तरीके के अक्टर जो में स्ट्रीम मूवी में नहीं आ पार है उनके लिए परफेक्ट है दोस्तों यह आने वाली है 9th of July को Z5 के ओप पर तो मार्क देट दूसरी जो बड़ी रेलीस है दोस्तों Z5 के ओपर वो है 14 फेरे और इसका भी ट्रेलर भी नहीं आया है इसका एक पोस्टर आया है जिसके अंदर विकरांत मैसी और कृती खरबंदा एक दूसरे को देख रहे हैं और उनकी अवेवे शादी हुई है और जहां कहा जा रहा है कि जितना दुगना होगा दमाल उतना दुगना होगा बवाल तो देखते कितना बड़ा बवाल होता है बहराल यह दिवांशो सिंग़् मेन बनाई है जिन्टु तो यह बहुत बढ़िया लगी थी और इसको आप जुरूर देखना अगर आपने नहीं देखा है और मेरे चैनल पर जाके इसका आप रिव्यू भी देख सकते हो इसके अंदर एक सर्प्राइज रोल गोहर खान का भी रखेगा दोस्तों तो यह दोस्तों जो मुवी है वह एक सोशल सटायर होगा जो कॉमेडी के रूप में प्रस्तुत किया जाएगा और विकरांत मैसी के तो क्या कहने है अभी अबने उनको हसीन दुल्रुबा में एक अलग ही अफ्तार के अंदर देखा है तो मज़ा आना चाहिए बेराल दोस्तों आब हम तीसरे नमबर पे चलते है जो की है नहीं इसले नहीं है दोस्तों क्योंकि सिर्फ दो ही मेजर कॉंटेंट आ रहे हैं जी 5 के बस एक टाइम का जब उनकी पास लॉंट्री लिस्त होती थी तो टॉप 5 टॉप 10 मना करते थे अब टॉप 2 तो कुछ होता नहीं तो सिर्फ दो ही इनकी मेजर रिलीजीज है दोस्तों इस जुलाइ के महीने में इससे बड़े रिलीजिज नहीं हैं के पास हिंदी लांग्वेज में बंगला लांग्वेज में और अब बंग्वेज में काफी कुछ है अगर आप इंट्रिस्टेड है तो आप मेरे को कॉमेंट करके बताए उसकी उपर मैं अलग से वि and we shall meet again very very soon बाइ बाइ